Hello friends, welcome to paralegal study. BPAG174 जो हमारा course है Sustainable Development, उसकी 14 यूनिट हम करते हैं। Role of Non-State Stakeholders in Sustainable Development. तो इस चैप्टर में हम समझेंगे कि Sustainable Development को अचीव करने में एनजीओ जो हैं वो अपना रोल कैसे प्ले कर सकती हैं, ट्रेड यूनियन जो है वो किस तरीके से Sustainable Development में हेल्प कर सकती हैं, कॉरपोरेट एंड यूनिवर्सिटीज़। तो इन सब के रोल को हम समझेंगे कि, कि कैसे इनका जो रोल है वो Sustainable Development गोल को अचीव करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ बेसिक इंट्रोडक्शन की, तो देखो क्या है कि Sustainable Development के लिए ना हमें क्या करना होगा, we involve the institution partnership. किस किस के बीच? NGO, corporate bodies, academics and research institution and trade union. So which must be, uh, made a integral part of the planning and implementation. इन सभी को साथ लेके प्रॉपर प्लानिंग करते हुए, प्रॉपर उसको इम्प्लीमेंट करते हुए और इन सभी को एक इंटीग्रेशन के रूप में, एक यूनिफिकेशन के रूप में जब सभी लोग, ये सभी जो इंस्टीट्यूशंस है वो साथ आएँगे तो Sustainable Development गोल जो है वो अचीव हो पाएगा। ये एक बेसिक आपको डेफिनेशन लिखनी है। देखो हर उसमें मैं चैप्टर में आपको बताता हूँ कि इंट्रोडक्शन आपका स्टार्टिंग में हमेशा अच्छा ही होना चाहिए, तो उससे क्या होता है आपके आंसर्स में एक फ्लो आता है, ठीक है। तो ये आपका एक इंट्रोडक्शन हुआ। नेक्स्ट चलते हैं कि need and importance of Sustainable Development. भाई Sustainable Development की ज़रूरत क्यों है हमें? तो उसका देखो सिंपल सा अगर मैं एग्जांपल कहूँ, एक, अगर हम देखें अभी क्या है, जैसे जैसे समय के साथ पॉपुलेशन, अर्बनाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ये सारी चीज़ें बढ़ी हैं ना, तो उसका इम्पैक्ट पड़ा है नेचुरल रिसोर्सेज पे। तो जैसे जैसे नेचुरल रिसोर्सेज अभी धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं और उसके साथ आप देखो ग्लोबल वार्मिंग जैसी प्रॉब्लम्स, इसके अलावा ग्लेशियर पिघल रहे हैं, आप देखो जो अनइवन टेम्परेचर देखने को मिलता है, इवन फॉरेस्ट फायर आपने सुना होगा कई बार जंगलों में आग लग जाती है, जैसे ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में लगी, कभी ब्राज़ील के जंगलों में, इस तरीके से अलग-अलग ऐसी घटनाएँ होती हैं। उसके अलावा अपने इंडिया में अगर हम बात करें, देखो कभी जो ऊपर, अ, नदियों में पानी इतना ज़्यादा आ जाता है कि बाढ़ जैसी सिचुएशन भी आती है, कभी बिल्कुल नदियाँ ऐसा लगती हैं कि सूखने को हो गई। सर्दियाँ जो हैं वो धीरे-धीरे इंडिया में लग रहा है कि कम, बिल्कुल कम होते चली जा रही हैं। पहले जो सर्दियों का एक सीज़न नॉर्थ इंडिया में अगर हम बात करें करीबन 3 महीने तो 4 महीने रहती थी सर्दियाँ, लेकिन अब दिसंबर में लगता है कि हाँ थोड़ी बहुत सर्दी है, अदरवाइज़ तो सर्दी अब धीरे-धीरे ख़त्म हो रही है। तो ये सारी प्रॉब्लम है पॉपुलेशन, अर्बनाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन के चलते, और उसका जो इम्पैक्ट पड़ा है वो हर जगह दिखता है हमें, लैंड में, वाटर में, एटमॉस्फेयर में, हर जगह इन चीज़ों का नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिलता है। तो अब बात आती है कि फिर Sustainable Development की ज़रूरत क्यों है। तो सबसे पहला तो यही है ना कारण कि आपको अगर नेचुरल रिसोर्सेज को, आपको इन्वायरमेंट को, आपका पूरा जो बायोडाइवर्सिटी, बायोस्फीयर है उसको अगर आपको बचाना है तो we need a strong Sustainable Development.
दूसरा जो है कि Sustainable Development से क्या होगा, is necessary to ensure that we conserve our natural resources, maintain ecological balance, और इसके अलावा जो भी नेगेटिव इम्पैक्ट जो हो रहा है पूरी पृथ्वी पे, उन सबको हम रिवर्स करने में, उन सबको कम करने में, इकोलॉजिकल बैलेंस को मेंटेन करने में और अपने रिसोर्सेज को बचाने में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है क्या, अगर हम Sustainable Development के थ्रू चलते हैं तो। ये हुआ सेकंड। थर्ड जो है कि Sustainable Development की ज़रूरत इसलिए भी है ताकि Sustainable Development के थ्रू जब हम चलते हैं तो लॉन्ग टर्म में प्रोस्पेरिटी आती है, चाहे बिजनेसेस के रूप में चाहे वो इकोनॉमिक्स के रूप में। Sustainable Development जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, not, not only for the present but future long term के लिए भी। तो प्रोस्पेरिटी आती है, हेल्दी उससे आपका एक इन्वायरमेंट क्रिएट होता है, लाइफस्टाइल आपके बेहतर होते हैं, एफिशिएंसी आपकी बढ़ती है। इसके अलावा अगर आप Sustainable Development पे बेस पे चलेंगे तो आपका जो कॉस्ट है जो वो सब भी रिड्यूस होते हैं, क्योंकि बीमारियाँ मान लो नहीं होंगी और इन्वायरमेंट से रिलेटेड जितनी भी अननेसेसरी जो प्रॉब्लम्स है अगर वो सारी कम हो जाएं तो सोच के देखो कितनी सारी प्रॉब्लम्स आपकी ऑटोमेटिक, चाहे आपके हेल्थ इश्यूज़ हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें फूड से रिलेटेड, अब, अब खाना पीना भी देखो वो नहीं रहा जो पहले था। तो सिंपल है, Sustainable Development है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है लॉन्ग टर्म में प्रोस्पेरिटी लाने में। उससे हमारी जो एफिशिएंसी है वो इंक्रीज़ होती है, कॉस्ट जो है हमारी वो सब रिड्यूस होती हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो Sustainable Development के थ्रू इनोवेशन आता है तो सोसाइटी भी काफ़ी बेहतर बनती है। सो ये सब पॉइंट्स हैं जो आपको लिखने हैं कि हमें Sustainable Development की ज़रूरत क्यों है। <clears throat> नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ रोल ऑफ एनजीओ, अच्छा इसमें एक और छोटा सा अगर, अगर आपको लिखना हो कि एग्जाम्पल क्या है कि Sustainable Development के अगर आपको एग्जाम्पल के रूप में लिखना हो कि किस तरीके से आप Sustainable Development को अचीव करेंगे, तो उसके कुछ एग्जाम्पल, अ, आप बताएं। तो सबसे पहला जैसे रिन्यूएबल एनर्जी, जो रिने-, रिन्यूएबल एनर्जी जो है उसमें क्या होता है, आप सोलर, विंड, हाइड्रो पावर इन सब एनर्जीज़ का यूज़ करते हो, तो ये Sustainable Development का ही पार्ट है। और इससे क्या होता है, आपका खर्चा भी कम आता है, कॉस्ट इफेक्टिव भी है ये, और जो मैंने आपको बताया इससे लॉन्ग टर्म में प्रोस्पेरिटी भी आती है, हेल्दी जो एटमॉस्फेयर भी बनता है और आपका जो इनोवेशंस जो हैं आपका प्रॉफिट जो है वो भी ज़्यादा होता है। तो एग्जाम्पल जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी। दूसरा है जैसे सस्टेनेबल एग्रीकल्चर। अगर मान लो आप अपने ये जो फ-, अ, पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स, केमिकल्स को अगर आप धीरे-धीरे यूज़ करना बंद कर दोगे और सस्टेनेबली जो आप जो मैन्योर है, जो देसी खाद है, उस तरीके की चीज़ें अगर अपनाओगे तो क्या होगा, जो, अ, सोयल की जो हेल्थ है वो इम्प्रूव होगी। इसके अलावा वाटर जो अभी बहुत ज़्यादा लगता है धीरे-धीरे उसकी वाटर यूजेज भी कम होने लगेगा। और सबसे बड़ा फ़ायदा तो हेल्थ के ऊपर है कि अच्छा अगर खाना खाएंगे तो हेल्थ भी सही रहेगी।
थर्ड एग्जांपल है ग्रीन बिल्डिंग। ग्रीन बिल्डिंग का मतलब आप जब डिज़ाइन बनाते हो तो इस तरीके की बिल्डिंग्स होनी चाहिए जिसमें ऊपर ही सोलर पैनल के प्रोविज़न स्टार्टिंग में ही हो। सबसे इंपॉर्टेंट तो यही चीज़ है। दूसरा, जैसे पानी को लेके भी जो डिज़ाइन है आपका और कंस्ट्रक्शन इस तरीके से हो कि वाटर को भी आप कंजर्व कर सको। बारिश जब आती है, जैसे मुंबई की मैं बात करूँ तो बहुत ज़्यादा बारिश होती है वहाँ पे चार महीने के करीब, तो अगर ये बेहतर तरीके से इम्प्लीमेंट किया जाए डिज़ाइन और कंस्ट्रक्शन को, तो ग्रीन बिल्डिंग जो है उसका मतलब ही है यहाँ पे आपकी एनर्जी कंजम्पशन को आप रिड्यूस करते हो, वाटर जो है उसको बेहतर यूज़ करते हो, अगर वेस्ट कुछ है तो उन सबको बेहतर यूज़ करते हो। तो ग्रीन बिल्डिंग्स जो है वो अदर एक एग्जाम्पल है। इसके अलावा सस्टेनेबल ट्रांसपोर्टेशन, सिंपल हम बात करें अभी जैसे देखो इलेक्ट्रिक जो गाड़ियाँ आई हैं या फिर सीएनजी जैसी चीज़ें हैं, ऐसे ही अगर और भी सस्टेनेबल जो ट्रांसपोर्ट जो है वो चालू होते हैं, लोग धीरे धीरे अगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट को या तो यूज़ करें या फिर साइकिलिंग। जैसे यूरोप में क्या होता है, यूरोप में लोग साइकिलिंग वहाँ पे एक बहुत ही कॉमन चीज़ है कि आप अच्छे से अच्छे बिजनेसमैन भी हैं, अच्छे खासे पैसे वाले हैं, फिर भी वहाँ पे आप साइकिलिंग करते हैं, इवन ऑफिसेज में लोग जाते हैं। तो वो अगर जापान में भी सेम है। तो ये सब कंट्रियाँ जो एक उससे क्या होता है आपकी हेल्थ भी अच्छी रहती है, एक तरीके की आपकी एक्सरसाइज भी हो जाती है, इन्वायरमेंट को भी आप प्रोटेक्ट करते हो, और उससे सस्टेनेबिलिटी मीन्स आपका खर्चा, जेब खर्च भी तो कम ही आएगा ना, क्योंकि ट्रांसपोर्ट में आप जाओगे तो पैसा उतना आपका ज़्यादा लगने वाला है। तो ये है एक सस्टेनेबल ट्रांसपोर्टेशन। नेक्स्ट जो एग्जांपल है उसमें है वेस्ट रिडक्शन एंड रिसाइकलिंग, कि अगर आप वेस्ट को रिसाइकल करते हो, उसको रिड्यूस करते हो, तो वो भी आपका कॉस्ट इफेक्टिव होगा और which is good for the sustainable development. इसके अलावा अगर हम बात करें कि conservation and protection of the natural resources, तो अगर हम प्रोटेक्ट करेंगे नेचुरल रिसोर्सेज को तो नेचुरल रिसोर्सेज उसके कारण फॉरेस्ट, ओशन, वाटरवे, हर जगह की बायोडाइवर्सिटी जो है वो उसको हम बचा पाएंगे। सस्टेनेबल टूरिज्म की जो सस्टेनेबल टूरिज्म की जो प्रैक्टिसेस हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उससे क्या होगा कि जो नेगेटिव इम्पैक्ट जो टूरिज्म का हो रहा है धीरे धीरे वो कम होगा और लोकल कम्युनिटीज़ को बेनिफिट ज़्यादा होगा। तो सिंपल है, ये मैंने पहले आपको बताया था कि नीड क्यों है Sustainable Development की, और फिर वेरियस ही मैंने एग्जांपल बताए, renewable energy, sustainable agriculture, green building, sustainable transportation, waste reduction and recycling, conservation and protection of natural resources and sustainable tourism. अब आगे चलते हैं कि रोल ऑफ एनजीओ, एनजीओ का क्या रोल है भाई Sustainable Development में। तो इसमें अगर हम बात करें सबसे पहले एक बेसिक सी चीज़ कि एनजीओ और एंड अदर जो civil society, civil society groups are not only stakeholders in the governance but also a driving force behind greater international cooperations through the active mobilization of public support for international agreements. कि आज के दिन जो ये एनजीओ हैं, सिविल सोसाइटीज़ हैं, ये सिर्फ ऐसा ही नहीं है कि गवर्नेंस को बेहतर बनाने के लिए काम करते हैं, मतलब ऑफकोर्स कह रहा है कि ये तो है ही इनका काम कि गवर्नेंस को इम्प्रूव करते हैं, और लेकिन इसके साथ साथ इनका जो सबसे बड़ा ये रोल ये है कि इनको पब्लिक सपोर्ट बहुत मिलता है। तो इंटरनेशनल लेवल पे जब एग्रीमेंट्स बनते हैं तो इनमें, इनमें एनजीओ और ये जो अदर सिविल सोसाइटी जो ग्रुप्स हैं, जैसे मैं कहूँ कि वुमेंस के कुछ ग्रुप हैं, कोई ऐसे है जो एनिमल से रिलेटेड अपनी बातें रखते हैं, तो ये सब मतलब वेरियस जो अदर सिविल सोसाइटी के ग्रुप्स हैं, एनजीओज हैं, इनका बहुत बड़ा एक इनकी, इनका pressure, pressure in the sense नहीं बोलेंगे, लेकिन एक पॉजिटिव वे में इनका इम्पैक्ट पड़ता है। और उनके आधार पे, क्योंकि इनके पास पब्लिक सपोर्ट काफ़ी होता है, तो इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स जो हैं वो फिर सोच समझ के बनाए जाते हैं। आ, कोई भी एग्रीमेंट ऐसा नहीं होता, क्योंकि अगर उस एग्रीमेंट में, इंटरनेशनल किसी भी एग्रीमेंट में कोई ऐसे प्रोविज़न है जो इन्वायरमेंट के अगेंस्ट हैं या सस्टेनेबल, Sustainable Development गोल के अगेंस्ट जा रहे हैं, तो ये एनजीओ और सिविल जो सोसाइटीज़ के जो लोग हैं बहुत प्रेशर करते हैं, तो इनका काफ़ी रोल बढ़ जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें एनजीओ का, जो दो टाइप की एनजीओ होती हैं, अगर मेजर एनजीओ के वर्क को अगर आप देखोगे बारीक से, तो उसमें क्या होता है, एक एनजीओ वो होती हैं जो डेवलप्ड वर्क को देखती हैं, जैसे कोई पॉवर्टी को रिड्यूस करने में, जो मार्जिनल जो सेक्शंस है उनकी प्रॉब्लम्स को एड्रेस करने में, सोशल जस्टिस को दिलाने में, ह्यूमन राइट के इश्यूज़ को प्रमोट करने में, ये डेवलपमेंट वर्क देखती हैं, ये इस तरीके की एनजीओ हैं। दूसरी जो एनजीओ है स्पेशल, वो ऐसी एनजीओ हैं जो प्रॉपर इन्वायरमेंट इश्यूज़ को ही देखती हैं, climate change, environmental deforestation, ozone layer depletions, water management, biodiversity, land use, energy conservations, मतलब ये जितने भी इश्यूज़ हैं उनको देखते हैं ये एनजीओ जो जो स्पेशल इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन से रिलेटेड हैं। उसमें कुछ प्रोमिनेंट अगर आपको इन्वायरमेंट एनजीओज लिखनी हो इंडिया में, तो जैसे आवाज़ फाउंडेशन है, गोवा फाउंडेशन है, केयर इंडिया है, फाउंडेशन फॉर इकोलॉजिकल सिक्योरिटी है, इसके अलावा विनरॉक इंटरनेशनल इंडिया है, ये सब एनजीओ जो हैं इनका बहुत बड़ा रोल होता है। इसके अलावा NGO also involve in environmental protection are also increasingly using the RTI, जो राइट टू इन्फॉर्मेशन जब से आया है तब से भी इन एनजीओ का काफ़ी एक्टिव रोल हुआ है। क्यों? क्योंकि ये अब एनजीओ क्या करती हैं कि सरकार कोई पॉलिसी बनाने वाली है, अभी मान लो सरकार ने कहा कि हम झारखंड या उड़ीसा में कोई प्रोजेक्ट निकाल के ला रहे हैं, वहाँ पे कुछ भी डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, तो ये लोग क्या करते हैं, ये एनजीओ क्योंकि इनका काम ही स्पेशल इस एरिया को देखना है, तो ये आरटीआई के तहत एक पूरा डिटेल्स जो निकाल लेंगे कि सरकार जो है वहाँ पे क्या करने जा रही है या कितना उसके लिए एलोकेट हुआ है फंड, उससे क्या सरकार का मेनली मकसद है। तो ये जो आरटीआई के कारण भी अब एनजीओ जो है वो बहुत इन्वॉल्वली इन्वायरमेंट प्रोटेक्शंस को बचाने में लगे हुए हैं। दूसरा अगर हम बात करें कि ये क्या करते हैं, गवर्नमेंट के साथ मिलके rules and regulations, environmental laws, इसके अलावा जो प्रोजेक्ट्स हैं उन सबको भी बेहतर बनाने के लिए इन ये एनजीओ जो है काम करती हैं। इनके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो गवर्नमेंट में भी होते हैं और ऑफ कोर्स गवर्नमेंट जब कोई पॉलिसीज़ बनाती है तो इनसे भी कंसल्ट करती है। तो ये मैंने आपको पूरा बताया कि एनजीओ जो है जनरली जो दो टाइप के एनजीओ हो किस तरीके से काम करती है।
<clears throat> नेक्स्ट अगर हम बात करें अभी कि role of trade union, trade union जो है फ्रेंड्स उनका Sustainable Development गोल में उनका आ, आ, क्या रोल हो सकता है। देखो, trade union form around the world are conducting national monitoring and analysis of how their governments are doing with regards of their commitment to achieving the implementation of sustainable development goals. Trade union जो है पूरी दुनिया में वो क्या करती हैं, क्योंकि देखो वो इंडस्ट्रीज़ का पार्ट है ट्रेड यूनियन, तो ट्रेड यूनियन वालों को ज़्यादा बेहतर पता है होता है कि कौन सी इंडस्ट्रीज़ के अंदर क्या चल रहा है, है ना। हम बाहर से तो किसी इंडस्ट्री के बारे में इतनी ज़्यादा बातें बता नहीं सकते ना, लेकिन ट्रेड यूनियन जो है क्योंकि वो उनका वो अंदर की जो बात है वो उनको पता रहती है, तो इनका जो कमिटमेंट है ये बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकती हैं Sustainable Developments के गोल को अचीव करने में। अब पहले थोड़ा सा समझते हैं कि ये फंक्शंस क्या होता है। जनरली ट्रेड यूनियन जो है इंडिया में अगर मैं बात करूँ उनका क्या फंक्शन है, ट्रेड यूनियन क्यों बनाई जाती हैं? भाई सिंपल है, सबसे पहले तो कि ट्रेड यूनियन प्रोटेक्ट करते हैं वर्कर्स के राइट को, भाई उनकी जॉब सिक्योरिटी है, उनके वेजेस से रिलेटेड, पैसे से संबंधित, भाई कितना पैसा मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए। तो ट्रेड यूनियन का पहला जो फंक्शन है, पहला जो काम है प्रोटेक्ट द वर्कर्स। दूसरा जो है trade union also help in providing financial and non financial support. जैसे स्ट्राइक हो गई, किसी भी मजदूर की कोई ऐसे कोई डेथ हो गई अनसर्कमस्टांसेस में, कुछ ऐसा हुआ कि क्या पता अंदर कंपनी के अंदर सेफ्टीज़ नहीं थी और ऐसे कुछ इश्यूज़ थे, तो trade union is also means provide the financial and non financial जो सपोर्ट है वो भी प्रोवाइड करती है। नेक्स्ट जो फंक्शन है ट्रेड यूनियन का वो क्या है कि कलेक्टिव बार्गेनिंग। ये कॉन्सेप्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कलेक्टिव बार्गेनिंग का मतलब ये होता है कि जैसे कोई भी, अभी पहले क्या होता था, ये जो एम्प्लॉय होते थे ये क्या करते थे, इनको अपने जो वर्कर्स को, जो ये बिजनेसमैन थे, ये या तो उनको ज़्यादा घंटे काम कराना, ठीक है, उनको सैलरी जो है वो कम देना, इसके अलावा कई बार वो अपनी ज़्यादा दादागिरी चलाते थे। लेकिन अभी क्या है, ये कलेक्टिव बार्गेनिंग के तहत ट्रेड यूनियन, क्योंकि उनके पीछे पूरा वर्कर्स का हाथ होता है, वो सारे वर्कर्स को ही रिप्रेजेंट करती है ट्रेड यूनियन। तो ट्रेड यूनियन जो है वो क्या करती है, बेहतर नेगोशिएशन, बेहतर डिस्कशन कर पाती है और उनको आप दबा भी नहीं सकते। तो ये जो कलेक्टिव जो बार्गेनिंग के जो है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब सिंपल यही है कि दोनों विन विन सिचुएशन, कि जो जो इंडस्ट्री है उसको भी फ़ायदा पहुँचे और वर्कर्स के हित में भी आप यही ये ये आवाज़ उठाते हैं कि हमें ये ये चीज़ें चाहिए, तो विन विन सिचुएशंस होती है बोथ साइड से। तो ये मेजर फंक्शन है ट्रेड यूनियन के। दूसरा अगर मैं बात करूँ कि ऑब्जेक्टिव क्या है भाई इनके, तो ऑब्जेक्टिव जो है वो ये है कि पहली बात तो कि वेजेस और सैलरी, जो हमने एक बार पहले भी बात की कि वो इनका मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि वेजेस और सैलरी इनको अच्छी मिले। वर्किंग कंडीशंस जो हो उनके ऊपर इनका ध्यान होता है कि वर्किंग कंडीशन बेहतर हो, तो ट्रेड यूनियन इसको बहुत सीरियसली लेती है। इसके अलावा जो डिसिप्लिन है, वेलफेयर है और जो एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर के बीच जो रिलेशनशिप है वो बेहतर हो। तो ये सब कुछ मेनली ऑब्जेक्टिव कहो या इनको फंक्शंस की कैटेगरी में रख सकते हो, ये हैं जो ट्रेड यूनियन जिस तरीके से वर्क करती है। तो ट्रेड यूनियन मैंने बताया क्योंकि इनके पास कलेक्टिव बार्गेनिंग की पावर होती है, इनके पीछे सभी वर्कर्स का हाथ होता है, इंटरनल मैटर्स को ये अच्छे से समझते हैं, इनको अच्छे से पता होता है कि इंडस्ट्रीज़ क्या कर रही हैं, तो ये बहुत बड़ा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं Sustainable Development गोल को अचीव करने में। ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट अगर मैं बात करूं कि role of corporate in sustainable development, ये जो कॉरपोरेट्स होते हैं, जैसे बिजनेस फर्म हैं और ये जो बड़े-बड़े कॉरपोरेट जो हाउसेज होते हैं, इनका क्या किस तरीके का रोल है। तो देखो इसमें जो सबसे बढ़िया जो अगर मैं प्रोविज़न बताऊं वो है आपका कॉरपोरेट जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, सी एस आर जो है ना, वो बहुत ही एक इम्पोर्टेंट पार्ट है। इसके तहत क्या होता है, मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल बताता हूँ। टाटा जो है ना, टाटा हमारी जो कंपनी है वो आपको पता है अंबानी के रिलायंस के कंपेयर में अगर हम देखें फ्रेंड्स, तो टाटा बहुत ज़्यादा सोशल वर्क करती है। ये बोला भी जाता है कि अगर टाटा अपने सोशल वर्क में जितना पैसा खर्च करती है ना, उतना अगर वो ना करे तो अंबानी और इन सबसे बहुत आगे चली जाए वो। लेकिन क्योंकि टाटा जो है ना, उसकी फ़िलासफ़ी ही कुछ ऐसी है कि वो बहुत वेलफेयर की चीज़ें करते हैं। और दूसरी चीज़, अभी देखो कैंसर के जो हॉस्पिटल्स हैं इन्होंने खोले हुए हैं, Tata institute of social science, इसके बारे में आप अगर आपको जानना है तो ज़रूर मुझे आप व्हाट्सएप पे मैसेज करना और पूछना। टी आई एस एस जो है ना, Tata institute of social science, ये मुंबई में है, इसकी जो मेन ब्रांच है, और इसके अलावा हैदराबाद में भी कैंपस खुला है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको मास्टर्स करना है आगे चल के प्राइवेट, मतलब मीन्स सॉरी रेगुलर, तो फ्रेंड्स टी आई एस एस के लिए ज़रूर ट्राई करना, आपकी लाइफ बन जाएगी, मैं इतना आपको बोलता हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त इन्वायरमेंट है, जैसे जे एन यू का होता है, डी यू के टॉप कॉलेजेस हैं, उसी तरीके से अगर मैं बात करूँ तो टी आई एस एस तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वापस चलते हैं कि जो टाटा जो है, मीन्स जो ये इंस्टीट्यूशंस है, ये एजुकेशन सेक्टर में इवन और हेल्थ सेक्टर में, हर सेक्टर में इनका बहुत बड़ा योगदान होता है। तो वो जो करते हैं ना, ये वो है कि इस कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत ये एक प्रोविज़न है जिसके तहत क्या होगा कि जो कॉरपोरेट्स हैं ना, ये क्या करेंगे, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझेंगे और कुछ इन्वायरमेंट के लिए, सोशल वेलफेयर के लिए इनको कुछ काम करना होता है, कुछ फंडिंग देनी होती है। मैं कहूँ कि उनको ऐसा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी, तभी तो है ना कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि ये जो कॉरपोरेट्स जो ये वर्ल्ड है, इनकी कुछ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बनती है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है, मैं बात कर रहा हूँ कि सी एस आर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके थ्रू आप Sustainable Development गोल को ही एक तरीके से अचीव कर रहे हो। दूसरा, अगर हम बात करें कि जनरली स्पेसिफाइड अंडर, अगर हम बात करें शेड्यूल जो सेवन है, कंपनीज एक्ट है 2013, तो कंपनी एक्ट 2013 का सेवन जो शेड्यूल है वो बोलता है कि भाई ये जो है ना, कोई भी कंपनी जो सी एस आर में होगी तो वो क्या क्या एक्टिविटी करेगी, मतलब क्या क्या उसको करना है। तो ये शेड्यूल सेवन में दे रखा है कंपनीज एक्ट 2013 के। क्या क्या है उसमें कि भाई आप हंगर पॉवर्टी को रिड्यूस कर, करने में हेल्प करोगे, education, gender equality, empowering empowering women, इसमें आप काम करोगे, जो एच आई वी एड्स और अदर डिजीज़ हैं उसको कॉम्बैट करने में हेल्प करोगे, मीन्स उसको उन बीमारियों से बचने में मदद करोगे, इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी लाने में इंश्योर करोगे और कुछ कंट्रीब्यूशन प्रधानमंत्री नेशनल रिलीफ जो फंड है उसमें आप दोगे। तो क्यों? क्योंकि ये जो पीएम जो नेशनल रिलीफ फंड होता है इसके तहत क्या होता है, आपने देखा होगा कि कभी क्लाइमेट ऐसा हुआ कि बाढ़ आ गई, भूकंप आ गया, तो उस दौरान जो पैसा है, जो फंड मतलब जो खर्चा होता है ना, तो पूरा सरकार कहाँ से लेगी वो? तो इसका मतलब ये एक प्रोविज़न ऐड किया गया है उसमें कि आपको कुछ contribution PM national relief fund के तहत देना है। तो ये पूरा जो है ये सी एस सी एस आर के तहत ही है और ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारा सी आर सी एस आर जो principles for attaining the sustainable development goal ये है। तो देखो वही स्टूडेंट्स, जिन भी स्टूडेंट्स को NOTES चाहिए तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। चैनल के डिस्क्रिप्शन पेज पे आप जाके you just see my numbers and email IDs, तो वहाँ पे आप मुझे मैसेज करें और आप NOTES को बाई कर सकते हैं। तो उसमें जो भी चीज़ें जैसे मैंने बोल रही हैं तो प्रॉपर सीक्वेंस में बिल्कुल क्रीम फॉर्म में आपको पूरे चैप्टर के पूरे आपको course के NOTES वहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम role of universities in sustainable development कि ये जो यूनिवर्सिटीज़ हैं इनका Sustainable Development गोल में क्या रोल हो सकता है। देखो सबसे पहला अगर हम बात करें कि Sustainable Development गोल में ना एक गोल ये भी है कि इनोवेशन और क्वालिटी एजुकेशन पे जोर देना। तो इसका मतलब साफ है कि खुद Sustainable Development गोल में एक गोल को ये बना रखा है जब कि आप एजुकेशन, क्वालिटी एजुकेशन पे जोर देंगे। So university can develop and assess policies, options and implementation pathway and also monitor the progress. तो यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो इनोवेशन भी करती हैं, उनके पास सॉल्यूशन, क्योंकि यंग माइंड है। अभी आप सभी जो हैं आप देखो बिल्कुल यंग हैं, तो आपका जो फोकस होना चाहिए वो किस बात पे होना चाहिए कि जो प्रॉब्लम्स है उस पहले उसको आइडेंटिफाई करो और उसके क्या सॉल्यूशंस होते हैं वो। दूसरा, university also provide professional and personal skill and capabilities to create future leader, decision maker, innovation, इसके अलावा business, businessman and a better citizens. तो अभी आप देखो आप में से कल को कोई गवर्नमेंट ऑफिसर बनेगा, आप में से कोई कल को कोई प्रोफेसर बनेगा, कोई आप में से बिजनेस भी कर सकता है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारी जो आप, अ, मतलब जो यूनिवर्सिटी से स्टूडेंट होते हैं वो आगे चल के प्रोफेशनल, पर्सनल स्किल और बहुत सारी कैपेबिलिटीज़ को वो अचीव करते हैं। तो अगर वो यूनिवर्सिटीज़ लेवल पे ही ये जोर दिया जाए, Sustainable Development को सीरियसली लिया जाए, बच्चों को पढ़ाया जाए, तो उसे एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल आगे जाके प्ले कर सकते हैं। भाई आप सोच के देखो, अभी हमारे कैंप इसमें course में ये Sustainable Development का जो syllabus है, ये जो course है, क्यों डाला गया है, और आपने जब ये इतना course आप पढ़ रहे हैं, इतने सारे यूनिट्स आपने पढ़ी हैं, तो आपके अंदर भी तो एक ये लगा होगा ना कि हाँ यार अगर हमें अभी देखो एक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ समझो आप, आप इवन सिविल सर्विसेज में जाते हैं, यूपीएससी का जो गेम है ना, अगर आप में से कोई सोच रहा है यूपीएससी का ट्राई करने का, तो यूपीएससी के लिए आपको सबसे पहला जो तैयारी है ना फ्रेंड्स, वो है अपना माइंड सेट। आपको माइंड सेट ऐसा बनाना है कि आपको दो चीज़ें दिखनी चाहिए हमेशा। पहला, सोसाइटी में प्रॉब्लम्स कहाँ हैं, दूसरा, उनके सॉल्यूशन क्या हो सकते हैं। और ये चीज़ें ना कोई आपको बताएगा नहीं, आप ऑब्जर्व करना स्टार्ट करो और आप थोड़ा सा दिमाग पे विचार करो, मतलब थिंकिंग जो प्रोसेस है ना उसमें इन्वॉल्व रहा करो। तो मैं आपसे ये एज आप मेरे सभी स्टूडेंट्स हैं, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप में से ज़रूर कुछ लोग आगे चल के देश को रिप्रेजेंट भी करें और जो है बहुत अच्छे अच्छे पदों पे जाएं। तो उसके लिए जो है ना सबसे पहला जो मैं बता रहा हूँ बार बार, आप कोई कोई क्या बोल रहा है, कितने लाइक आ रहे हैं, ठीक है, और how to become I S officer, how to become I P I P S officer, कितने घंटे में पढ़ के ये हो जाएंगे, ये नोटंकी ये सब नहीं देखना, ना उनको सर्च करना है ऐसी चीज़ों को। सिंपल है, जो यूपीएससी के लिए या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, खासकर मैं यूपीएससी की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि वही वो स्टेट को चलाते हैं, सबसे पावरफुल जॉब होने की होती है। तो आपको वहाँ पे दो ही शुरुआत से, स्टार्टिंग से ही, आज से और अभी से आपको दो चीज़ें करनी है। Just try to look the problems in the society and just try to find the solution. तो प्रॉब्लम आपको देखनी है और उसके सॉल्यूशंस को फाइंड आउट करने के लिए आपको ट्राई करना है। तो वो खुद से आप अपनी थिंकिंग को भी डेवलप करके और बेटर सॉल्यूशन वो रिसर्च करके अदर कंट्रीज़ क्या कर रही हैं वहाँ पे इकोनॉमिक, अगर जैसे यहाँ पे मान लो इकोनॉमिक प्रॉब्लम है एक एग्जांपल, तो बाहरी जो कंट्रियाँ हैं दूसरे देश वो किस तरीके से अपने अनएम्प्लॉयमेंट को बढ़ावा दे रही हैं, ये मतलब आपको रिसर्च फिर करना पड़ेगा कि कैसे हम इंडिया में भी वो चीज़ें लागू कर सकते हैं। तो इनोवेशन जो रिसर्च थिंकिंग पे अगर आप जोर देंगे तो आप बेहतर कर पाएंगे और आपको पढ़ने में भी मज़ा आएगा। अभी प्रॉब्लम क्या है, ज़्यादातर लोगों की प्रॉब्लम यही है कि जब से ये टेक्नोलॉजी आई है ना, खासकर सोशल मीडिया, उसके बाद स्टूडेंट सिर्फ पास होने के लिए पढ़ते हैं, अब उनका इंटरेस्ट नहीं होता, बहुत ही गहराई से वो जाके चीज़ों को नहीं पढ़ते हैं। तो मेरा तो यही रिक्वेस्ट है कि आप अच्छे से चीज़ों को पढ़ें और सॉल्यूशन आप प्रोवाइड करने वाले बने फ्यूचर में। तो ये है फ्रेंड्स हमारा पूरा चैप्टर एंड खूब सारी मेहनत करें, बड़े सपने देखें and thank you so much.